Good morning students, welcome to M E तीन सौ नौ क्लास। LABOUR COSTING के यूनिट संख्या फाइव में अपना चल रहा था topic types of methods of wage payment. Part one में हमने स्टडी की थी डे रेट, डे या टाइम रेट सिस्टम के हिसाब से। आज स्टडी करेंगे अपन method of wage payment two में straight piece work rate system, सरल खंड कार्य दर पद्धति। सरल खंड कार्य दर पद्धति, सरल खंड कार्य दर पद्धति ये टाइम रेट सिस्टम का इम्प्रूवमेंट है। मतलब पहले जो अपन ने पढ़ा था बिंदु संख्या एक के अंदर जो टाइम रेट पर है, ये इसका इम्प्रूव्ड सिस्टम है। इसमें प्रत्येक पीस या यूनिट जो श्रमिक प्रोड्यूस करता है उसको एक फिक्स्ड रेट जो है का भुगतान किया जाता है, अर्थात कार्य को जॉब के अकॉर्डिंग उसको पेमेंट दिया जाता है। अर्थात ये पहले सिस्टम का इम्प्रूव सिस्टम है और इसके अंदर समय के स्थान पे जॉब के हिसाब से इसको पेमेंट दिया जाता है। इसके लाभ क्या-क्या हैं? पहला, इसकी कार्य प्रणाली आसान है। इसमें वर्कर के द्वारा प्रोड्यूस किए जाने, किए गए पीस या यूनिट, यूनिट के आधार पर वेज का भुगतान किया जाता है। अर्थात जो वर्कर जो जॉब बनाता है उसी की क्वांटिटी के हिसाब से उसको पेमेंट दिया जाता है। दूसरा आता है, इस प्रकार के सिस्टम में वर्कर्स को प्रोत्साहन या मोटिवेशन मिलता है, वे अपनी पूरी क्षमता से कार्य करता है। इससे ज़्यादा से ज़्यादा प्रोडक्शन करने लगते हैं, जिससे नियोक्ता को प्रॉफिट का मार्जिन बढ़ जाता है, मार्जिन बढ़ जाता है तथा सेलिंग प्राइस का स्कोप घट जाता है। सेलिंग प्राइस का स्कोप घट जाता है, लेकिन सेलिंग जो है जिससे प्रोडक्ट की सेलिंग प्राइस बढ़ जाती है।
ज़्यादा क्वांटिटी बनाएगा तो ज़्यादा मात्रा हो जाएगी तो ज़्यादा मात्रा भी हो जाएगी तो सेलिंग का स्कोप जो है वो घट जाएगा, लेकिन सेलिंग की कॉस्ट जो है वो बढ़ जाएगी। इस सिस्टम में वर्कर्स एवं एम्प्लॉयर के मध्य का संबंध हेल्थ सुधरता है, इम्प्रूव होता है। इसमें वेज से संबंधित किसी भी प्रकार का विवाद या डिस्प्यूट नहीं होता है। इसको या इससे वर्कर के संतोषजनक कार्य की वजह से उन्हें अच्छा रिवार्ड मिल जाता है। अतः श्रमिक जो है सेटअप सेटिस्फाइड होके शांत मन से कार्य करता है और शांत मन से जो अधिक उत्पाद करता है उसका नियोक्ता द्वारा रिवार्ड मिलता है। चौथा पॉइंट आता है, नियोक्ता को प्रत्येक कार्य यूनिट ऑफ जॉब मतलब जॉब की इकाई के अनुसार प्रत्येक की लेबर कॉस्ट जो क्या होती है, कितनी आती है, उसका ज्ञान हो जाता है। वर्कर को उनकी योग्यता मेरिट के अनुसार भुगतान होता है। नेक्स्ट पॉइंट आता है, छठा पॉइंट है, इस पद्धति से इस पद्धति से पेरोल एवं पे बिल बनाने का झंझट जो है वो कार्य घट जाता है, होने वाला कार्य जो है कार्य घट जाता है, मतलब उस कार्य की बचत हो जाती है, समय और कार्य कम हो जाता है। सातवां बिंदु आता है, इस प्रकार की सिस्टम में कड़ाई से या अधिक अनुशासित तरीके से सुपरविजन जो है करने की आवश्यकता नहीं होती। वर्कर को स्वतः ही कार्य करने की महत्वता एवं उत्तरदायित्व मतलब सेल्फ रिलायंस एवं रेस्पॉन्सिबिलिटी का पाठ जो है पढ़ाया जाता है। वो अपने आप उस कार्य के लिए जिम्मेदार होता है, उस कार्य को करने के लिए की महत्वता जानता है। इस प्रकार के तरीके में वर्कर्स की डिमांड पर मटेरियल व मशीनरी दोष रहित होती है। अर्थात वर्कर को जॉब बनाने के लिए डिफेक्टिव मटेरियल नहीं देना पड़ता है, वो हमेशा साफ़ सुथरा मटेरियल लेना पसंद करेगा।
साफ़ सुथरी मशीन लेना पसंद करेगा, अर्थात मटेरियल की कंडीशन, मशीन की कंडीशन दोनों ही उसको अच्छी अवस्था में देनी होती है, यही उसकी मांग रहती है। क्योंकि कार्य करने की अवस्था जो है पूर्णतया परफेक्ट रूप से उत्तम होती है, जिससे प्रोडक्शन में सुधार के साथ बढ़ोतरी होती है। ये आठ प्रकार के फ़ायदे हैं। अब आता है डिसएडवांटेज, हानियाँ। इसमें कुछ निश्चित केसेस के अंदर विशेष परिस्थितियों में पीस वर्क रेट को एक्यूरेटली रूप से फिक्स करने में कठिनाई होती है। मतलब परिशुद्धता से इस सिस्टम को लागू करने में दिक्कत होती है कुछ एक केसेस के अंदर। यदि श्रमिकों के द्वारा कमाया गया वेतन वेजेज उच्च होता है, उच्च हो जाता है तो एम्प्लॉयर इस रेट दर को कम करने का प्रयास करेगा। अतः इस प्रकार से श्रमिकों का उत्पीड़न होने की संभावना बनी रहती है। या इस प्रकार से श्रमिक और नियोक्ता में आपस में आपसी विवाद होने की संभावना रहती है, फिक्शन होने का खतरा रहता है। तीसरा बिंदु ऐसा है, अधिक से अधिक वर्कर जो है अधिक से अधिक कार्य करेगा, कार्य अधिक से अधिक कार्य करने की प्रयास करेगा तो हड़बड़ाहट से कार्य करेगा, शीघ्र कार्य करेगा। शीघ्र कार्य करने से क्या है, वर्कर के स्वास्थ्य पर एडवर्स इफेक्ट होगा। एडवर्स इफेक्ट का मतलब है वह ज़्यादा काम करने से ज़्यादा थकेगा, ज़्यादा थकेगा तो वो बीमार होने की संभावना रहेगी। चौथा जो बिंदु आता है, इसकी प्रोडक्शन के बढ़ने पर लेबर डिस्प्लेसमेंट होगा। अब अगर मान लिया आप उत्पादन ज़्यादा हो जाता है तो लेबर कम करनी होगी, लेबर कम करनी होगी तो जैसे ही लेबर कम करनी होगी तो दूसरे स्थान पर चली जाएगी, दूसरे स्थान पर चली जाएगी तो इससे बाद में जब ज़रूरत पड़ेगी तो लेबर को आसानी से उपलब्ध नहीं होगी। इस अवस्था में वर्कर को संख्या को घटाना पड़ेगा, घटाना पड़ेगा तो ये एक प्रकार का नुकसान है। पांचवा, इस प्रकार के सिस्टम में वर्कर्स की हमेशा ये कोशिश रहती है कि वे मैक्सिमम आउटपुट प्राप्त हो या मैक्सिमम आउटपुट प्राप्त करने का, करने के लिए कोशिश करेगा।
इसके लिए मटेरियल का भी वेस्टेज होने की संभावना रहती है। वो हड़बड़ाहट में काम करेगा तो मटेरियल का नुकसान भी हो सकता है। छठा बिंदु है जल्दबाजी, हेस्टी वर्क या जल्दबाजी से कार्य करने से के कारण एक्सीडेंट की संभावनाएँ बढ़ जाती है। उससे मशीन या मशीन टूल्स जो है वो ब्रेकडाउन हो जाएँगे, ब्रेकडाउन हो सकते हैं या फिर इनको इम्प्रूव्ड पैटर्न पर काम में लेना पड़ता है, जिससे मशीनों का बार बार आउट ऑफ ऑर्डर हो जाती है। सातवां बिंदु आता है इसमें कॉस्टिंग मशीन्स टूल का, अर्थात कॉस्टली महँगी मशीनें होती है, कॉस्टली मशीन टूल्स जो होती है उसका दुरुपयोग होने के मिस यूटिलाइजेशन होता है। हड़बड़ाहट में काम करते हैं तो हड़बड़ाहट में उसको ऑपरेट करेंगे तो मिस यूटिलाइजेशन होगा। इसमें कार्य की गुणवत्ता पर भी घट सकती है। जल्दबाजी कार्य करने से इसकी गुणवत्ता घट सकती है। अत्यंत दृढ़ता, कठोर परीक्षण पद्धति, रिजिड इंस्पेक्शन सिस्टम की आवश्यकता होती है। इसमें एक कठोर या दृढ़ जो है इंस्पेक्शन सुपरविजन की आवश्यकता होती है, परीक्षण की आवश्यकता होती है, इंस्पेक्टर की आवश्यकता होती है। इसके कारण अधिक प्रोडक्शन के कारण सेल नहीं हुई। अगर प्रोडक्शन बढ़ जाता है और मटेरियल जो है डंप पड़ा रहता है तो प्रोडक्शन प्रोडक्ट का जो है डंपिंग हो जाता है। उससे श्रमिक को मतलब एम्प्लॉयर को लॉस होने की संभावना हो जाती है, क्योंकि मार्केट में प्रोडक्ट की मांग सीमित हो जाती है। इस प्रकार के सिस्टम में एम्प्लॉयर नियोक्ता को डायरेक्ट बेनिफिट नहीं मिलता है, प्राप्त नहीं होता है, क्योंकि एक्स्ट्रा वेजेस के द्वारा अर्न किया गया संपूर्ण लाभ एंटायर प्रॉफिट वर्कर्स को मिलता है। इस प्रकार के सिस्टम की उपयुक्तता कहाँ है? सूटेबिलिटी ऑफ दिस सिस्टम इस प्रकार का सिस्टम वहाँ पर उपयुक्त रहता है जहाँ पर एक ही प्रकार के प्रोडक्शन को प्रोड्यूस करना हो, करने हेतु वर्कर को यहाँ पर अधिकतर बार में बदलना पड़ता है, बार बार बदलना पड़ता है।
अर्थात ये सिस्टम कहाँ सूटेबल है? एक ही प्रकार के, एक ही प्रकार के प्रोडक्शन हेतु। इस हेतु क्या है करना पड़ता है? वर्कर को यहाँ पर अधिकतर बार बार बदलना पड़ता है। इस प्रकार का सिस्टम यहाँ अधिकतर इंडिया में लगातार प्रयोग में लिया जाता है या इंडिया में ये सिस्टम प्रचलित है, इसको काम में लेते हैं क्योंकि इस प्रकार की पद्धति सरल, सिंपल, सरल का मतलब सिंपल, मितव्ययी, इकोनॉमिकल एवं दक्षतापूर्वक होती है। इस प्रकार की पद्धति को काम में लेने, लेते वक्त अत्यंत, लेते वक्त अलग अलग वर्कर्स को अलग अलग वर्कमैन या कामगारों को एक निश्चित समय अंतराल पर ऑब्जर्वेशन करना होता है या सुपरविजन करना होता है। वर्कमैन की कार्य प्रणाली का अध्ययन किया जाता है। किसी भी प्रकार को के कार्य करने में जितना समय लगाते हैं, इसके पश्चात ही कार्यकारी कामगार के द्वारा कार्य को कंप्लीट करने में लगे हुए समय अंतराल के आधार पर एक स्टैंडर्डाइजेशन ऑफ टाइम मान, मानकीकृत समय किया कार्य एवं समय का मानकीकृत किया जाता है ताकि इसके आधार पर जॉब की रेट को डिसाइड किया जा सके, जिससे प्रत्येक कामगार को न्यूनतम पारिश्रमिक प्राप्त हो सके। इस प्रकार के सिस्टम में एक्सपर्ट एवं स्किल्ड वर्कर्स अपने स्वयं के प्रयासों से अधिक पैसा कमाने की के लिए योग्य हो जाता है। Thank you.